चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
ये तो गौ माता का गोबर है, अब पता नहीं आप जर्सी का ले आए कि भैंस का ले आए,
अच्छा, अब ये भेद भी हो जाएगा।
बिल्कुल भेद है।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
तो आप तो आप तो इसके जानकार हैं, विशेषज्ञ हैं, आप तो देखकर बता देंगे कि किसका है।
नहीं, ये सब देख के बताने की चीजें नहीं है।
हाँ,
देसी गाय का गोबर ही शुद्ध है।
लेकिन ऐसे देखकर पता नहीं चलता।
नहीं, ये पता चलता है उसके भी गुण होंगे, पर वो यहाँ पे अब कहाँ लेबोरेटरी ले आए हम आपके बीच में।
हम्म, तो ये क्या, ये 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 इसको जैसे अगर कोई आपके जितना जानने वाला नहीं है, उसको शुद्ध के बारे में पता नहीं है, आपने कहा गोबर का इस्तेमाल करो, वो इसका इस्तेमाल क्या सौंदर्य प्रसाधन में कर सकता है?
शुद्ध शुद्ध देसी गाय, हाँ शुद्ध देसी गाय, भैंस का नहीं और जर्सी का नहीं, जर्सी का तो बिल्कुल नहीं, भैंस का तो बिल्कुल नहीं, केवल शुद्ध देसी गाय वेद लक्षणा, उस गाय के गोबर में गुण है, उस गाय के गौमूत्र में अर्क में गुण है, सबके मूत्र में गुण नहीं है।
हम्म, हाँ।
गजब बेइज्जती है।
नहीं तो अगर इस तरीके से गोबर आपको कहीं मिले तो उसको सौंदर्य प्रसाधन के तौर पर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
हाँ, ये गोबर खेतों में डाल के खाद बनाने के काम का है, लेकिन जो देसी गाय का गोबर है वह आपके लिए अमृत का काम करेगा।
आपने क्या कहा था गोबर के संदर्भ में? क्या आपने इस तरीके के इस तरीके के भेद बताते हुए कहा था?
हाँ हाँ, आप
जरा वो देखते हैं, वो सुनते हैं, एक बार दिखाइए जरा, फिर उसके बाद चर्चा में वापस आता हूं।
आपने आपने कभी गाय के गोबर से अपने मुंह को धुला? नहीं। केमिकल युक्त फेस वॉश आप यूज करते हैं, लेकिन शुद्ध गाय का गोबर, इस गोबर से नहाने से चमड़ी का कोई भी रोग हो, मैं गारंटी लेता हूं, चमड़ी संबंधी कोई भी रोग हो, आप गऊ के शुद्ध देसी गाय के दो गोबर से स्नान करेंगे तो आपका चमड़ी का रोग समाप्त हो जाएगा। इतनी ताकत गोबर में है। देखिए मैंने कहा ना,
और सिर्फ इतनी बात नहीं है, बांझपन का भी इलाज है ये।
क्या बोला तूने?
तो ये गाय के संदर्भ में आपने कहा, ये बात स्पष्ट है।
हम्म,
अब जरा प्रियंका गुप्ता जी ये बताएंगे आपकी कितने बार आपने गोबर से फेशियल किया है, गाय के गोबर से लोगों का?
हाँ सर, मैंने तो आज तक जो मेरी इंडस्ट्री है इसमें मुझे कहीं पे भी पढ़ाया और सिखाया नहीं गया कि गोबर से आप फेशियल कर सकते हो या गोबर से अपनी स्किन को चमका सकते हो। और जैसे कि बाबा जी बता रहे हैं, और अगर ऐसा है तो इसके ऊपर रिसर्च जरूर करना चाहिए।
हाँ, ये अश्विनी जी आपका कोई इसमें आप एनलाइटन करेंगे क्या? इस तरीके की कोई बात आपके संज्ञान में कभी आई हो?
देखिए ऐसा है, हाँ नहीं, as a this thing psychologist मैं बोलूंगा, अगर इन्होंने कहा है तो इनके पास कोई प्रूफ होगा
हाँ,
हाँ,
और वो प्रूफ आप सामने लाइए, क्योंकि क्या होता है कि बहुत से लोग जो भी बात करते हैं प्रूफ नहीं होता। अगर आपके पास प्रूफ है लाइए, लोगों को प्रूफ करके दिखाइए।
हमारे शास्त्रों में इसका खूब प्रूफ है। आप
नहीं जी, एक मिनट, मैं शास्त्रों की बात यहां नहीं कर रहा, मैं आज के संदर्भ में बात कर रहा हूं। क्या आपने ऐसा कोशिश करी और आपको रिजल्ट मिला, और मिला तो उसको शख्स उनको वापस लाइए।
भगवान, हम लोग, हम लोगों का एक त्योहार आता है श्रावणी, सुना है आपने?
जी जी बिल्कुल सुना है।
श्रावणी कब आती है?
आप बताइए ना, मैं आप सुन रहा हूं आपकी बात सारी।
हाँ, श्रावणी में हमारे यहाँ सारा समाज, ब्राह्मण समाज को ये निर्देश शास्त्रों में लिखा, श्रावणी जब होती है तो हमारे यहाँ गोबर से स्नान करने की परंपरा है। अभी श्रावणी में जो आई, उस श्रावणी में हमने खुद, हमारे साथ हजारों ब्राह्मण सबने एक साथ गौ
नहीं नहीं aniruddhacharya
बोलने दीजिए ना, बोलने
माता के
ji एक सेकंड, उनके एक सेकंड, आप जो कह रहे हैं ना
दीजिए।
हम्म
गोबर का स्नान, कई बार वो किमाच नहीं होती थी जो लोगों के शरीर में लग जाती थी उसमें, नहीं नहीं मैं क्या कह रहा हूं, कई बार विधान है, हो सकता है श्रावणी में भी नहाते, लेकिन इसका सौंदर्य प्रसाधन के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है।
के माच अलग विषय है। हाँ हाँ
कोई एम्पेरिकल इसके लिए एविडेंसेस हैं क्या?
हाँ, पढ़िए आप शास्त्रों को।
नहीं अगर
अब ये कह रहे हैं शास्त्रों को नहीं, तो जब शास्त्रों को आप मानेंगे नहीं, अरे शास्त्र नए होते नहीं, सब पुराने ही हैं,
नहीं, मैं शास्त्र की बात नहीं कर रहा, पुराने शास्त्र की बात ही कर रहा, आज के संदर्भ में बात। देखिए देखिए ऐसा मैं शास्त्र की बात इसलिए नहीं कर रहा आपसे, with with due with due respect, शास्त्र में तो बहुत कुछ लिखा है, परंतु आज के संदर्भ में, आज एक मॉडर्न जमाने में क्या ये चीज होती है?
नए थोड़ी होते, कोई हमने थोड़ी लिख दिए शास्त्र। अरे
क्या आपने प्रूव करके दिखाया किसी लेडी को?
चलिए इससे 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 आगे निकलते हैं। नहीं इसका तो ये तो ठीक है कि आप चेहरे पे कुछ और लगा लेंगे, लेकिन जिनको बच्चे ही नहीं हो रहे हैं वो क्यों आईवीएफ क्लिनिक की तरफ जा रहे हैं? जरा ये देखिए क्या कहा aniruddhacharya ji ने, जरा देखिए वो, और उसके बाद इस चर्चा पर लौटते हैं।
जिसको संतान नहीं होती वो गाय को गेहूं खवाए, और गेहूं जब उसके गोबर से वापस आए तो उसको धुल करके, उसे सुखा करके, उसको पीस करके, उस आटे की रोटी बनाकर भगवान को भोग लगाकर वो रोटी खाने से संतान प्राप्ति होती है।
aniruddhacharya ji, आप आपने ये किस पे एक्सपेरिमेंट किया?
हाँ, मैं इस पर बोलूं,
खुद पे, दूसरों पे देखा है?
आप
सही पकड़े हैं।
सुनेंगे आप?
हाँ।
ऐसा है कि देखिए, आप सैकड़ों डॉक्टरों को दिखाइए, यदि सैकड़ों डॉक्टरों को दिखाने के बाद आपको संतान नहीं हो रही है तो आप तो डॉक्टरों से हार गए, डॉक्टर ने मना कर दिया नहीं हो पाएगा।
हम्म हम्म हम्म
जब सबसे आप हार गए तो एक एक्सपेरिमेंट कर लेने में क्या बुराई है?
बात तो सही है। <laughs>
आपने रघुवंशम महाकाव्य पढ़ा होगा, महर्षि कालिदास जी ने उसको लिखा है। भगवान राम के जो पूर्वज थे उनका नाम था दिलीप, उनके भी कोई संतान नहीं हो रही थी। तब राजा दिलीप ने गौ माता की सेवा की और गौ माता की सेवा से दिलीप के संतान हुई जिनका नाम रघु पड़ा, रघुवंश उनके नाम से आगे चला। यदि राम का वंश गौ माता की सेवा से आगे चला तो हमारा और आपका वंश भी गौ माता की सेवा से चलेगा।
aniruddhacharya ji, तो तब जब जब नहीं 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 एक सेकंड, जब दशरथ जी को जब दशरथ जी को यही समस्या सामने आई तो उनके उनको तो फिर यज्ञ कराना, पुत्र काम यज्ञ कराना पड़ा, तो वो इस इस विधा से क्यों नहीं हो गया फिर?
पहला, अरे सतयुग तो आज भी है, आप ले आओ। हाँ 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 हाँ, इस विधा से हुआ। आप समझो, दशरथ जी ने यज्ञ कराया तो यज्ञ में क्या लगता है? यज्ञ किससे संपन्न होता है? भैंस के घी से आहुतियां नहीं होती है ना, बकरी के घी से आहुतियां नहीं होती। जब तक वेद लक्षणा गाय का उसमें घी प्रयोग ना होगा तब तक आपका कोई यज्ञ संपन्न ही नहीं होगा। बिना गाय के ना कोई यज्ञ संपन्न हो सकता है, ना कोई पूजा संपन्न हो सकती है।
समझ रहे हो?
समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
नहीं, लेकिन एक चीज साइंस ये कहता है कि अगर आपने एक खास तरह की परिस्थितियों में खास एक्सपेरिमेंट किया है तो आपको खास रिजल्ट मिलेगा, आप उसको दोहरा सकते हैं।
हाँ, मैंने तो मैंने तो इस रोटी को खाई है जो मैंने बोला है, मैंने तो इस रोटी को खाया है।
नहीं, मैं नहीं मानता।
और हमारे बहुत सारे संत समाज जो जंगलों में रहते हैं, आज भी वो लोग ये रोटी खाते हैं और बहुत बिल होता है।
पर क्या उनसे बच्चा होता है?
आप प्रयोग कर लीजिए,
नहीं नहीं, आपके पास कोई प्रयोग है? नहीं, आपके पास कोई प्रयोग है? देखिए बोलने में महाराज जी मैं आपको कहीं भी वो इज्जत का वो नहीं कर रहा, क्योंकि आप देखिए ऐसा है, कोई भी चीज हम करते हैं उसके साथ प्रूफ लाते हैं कि भाई ये हमारा रिजल्ट है, ये हमारा एग्जाम्पल
हमारे साथ प्रयोग है इसलिए बोल रहे हैं, प्रयोग ना होता तो बोलते ही नहीं।
नहीं नहीं, सिर्फ इतना नहीं, गौमूत्र और गाय के गोबर के संदर्भ में कैंसर के इलाज वाला दावा भी किया जाता रहा है।
है।
क्या aniruddhacharya ji मैं ठीक कह रहा हूं?
हाँ हाँ बिल्कुल।
डॉक्टर साहब बैठे हैं।
मतलब कि, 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 किसी भी स्टेज का कैंसर तक ठीक हो जाता है?
गौ माता के मूत्र में, गौ अर्क में इतनी शक्ति है, यदि शक्ति ना होती तो मेडिकल स्टोरों में गौमूत्र क्यों बिक रहा? कुत्ते का मूत्र बिकता। भाई गौमूत्र बिक रहा है तब तो कोई शक्ति है, दम है, तब ना बिक रहा है, वरना कुत्ते का क्यों नहीं बिक रहा है?
नहीं, बिकने वाली हर चीज को आप ये मानते हैं कि वो वो अपने आप में आ, उसको, उसके लिए किसी साक्ष्य या प्रमाण की जरूरत
नहीं, कहीं ना कहीं मुझे
भाई मूत्र तो किसी का नहीं बिक रहा गौ माता के सिवाय।
नहीं है? नहीं नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूं बिकने वाली हर चीज के संदर्भ में हमको ये मानना चाहिए कि ये सब्सटेंटिव होती होगी इसीलिए बिक रही है? नहीं, ऐसा नहीं।
ना ना, ऐसा नहीं,
डॉक्टर अंशुमान, ये कैंसर में आपने मतलब आपने एमबीबीएस किया होगा, आपने स्पेशलाइजेशन किया होगा, उसके बाद आप इतने सालों से कैंसर के पेशेंट्स को ठीक कर रहे हैं, कहीं पर आपने गोमूत्र वाला एक्सपेरिमेंट या गोबर वाला एक्सपेरिमेंट किया है?
शुरुआत यहां से करें कि हमारा संविधान आर्टिकल 51 ए सेक्शन एच कहता है citizen of India should have scientific temper, वैज्ञानिक सोच रखना चाहिए। गैर वैज्ञानिक सोच रखना और उसको प्रत्यक्ष प्रमाण बोलना असंवैधानिक बात है और कानून के खिलाफ है, पहली बात। दूसरी बात, जो कैंसर ठीक होने की बात है, चाहे गोबर गाय का हो, भैंस का हो या किसी का हो, गोबर गोबर होगा। लेबोरेटरी की बात इन्होंने कही है, कैंसर ठीक होने की बात कही है। मैं अभी लाइव या रिकॉर्डेड इसमें चैलेंज करता हूं, मरीज इनका मॉनिटर मैं करूंगा, कैंसर है, जांच कराऊंगा, ठीक करें। जिस दिन मरीज ठीक हो जाएगा जांच करके मैं चेक करूंगा। मैं आज से डॉक्टरी छोड़ के इनका चेला बन।
बात तो सही है। <laughs>
एक एक बात मैं दूसरी आपसे जानना, डॉक्टर साहब ये बात बिल्कुल सही है, अगर आप जाएंगे संविधान खोलेंगे देखेंगे प्रियम्बल के बाद आपको जो ड्यूटीज और आपके जो राइट्स हैं जहां पढ़ाए जाते हैं वहीं पर आपकी ड्यूटीज में यह है कि आप हिंदुस्तान में साइंटिफिक टेम्परामेंट को, हम सबकी जिम्मेदारी है कि आप साइंटिफिक टेम्परामेंट को बढ़ावा देंगे, वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देंगे, ये बात बिल्कुल सच है।
ठीक, चलिए आ रहा हूं।
लेकिन डॉक्टर साहब क्या आप ये बात मानते हैं कि विज्ञान का भी अभी बहुत सारी उन जगहों पर पहुंचना बाकी है जहां शायद हमारे शास्त्र पहले पहुंच चुके हैं, ये बात आप मानते हैं कि नहीं?
बिल्कुल है कि
आप एलोपैथिक दवाइयां खाते हैं कि नहीं खाते हैं?
हमें जरूरत ही नहीं दवाइयों की,
अरे अभी
नहीं, आपके आसपास वाले किसी को कभी बीमार हुआ तो आप क्या कहते हैं कि किसको दिखाओ जाकर?
हम तो यही कहते हैं डॉक्टर को दिखा लो।
और डॉक्टर इसको मानते नहीं है जो आप कह रहे हैं।
अरे तो उनको गो गो गो
ऐसा है, देखिए आज के सौ साल पहले तो कोई डॉक्टर नहीं था।
हजार दस हजार साल पहले सुश्रुत महर्षि चरक
हाँ ना, आखिर आए तो वेद में ही आ गए ना आप भी।
वेद में नहीं आया है।
वेद क्यों सुश्रु सुश्रु की बात कर रहे हैं तो, तो वेद में ही थे, वेदों पर रिसर्च किया है।
बात समझिए, बात समझ, वो अरे भाई भारत का हर भारत का हर डॉक्टर सुश्रुत और चरक का संतान है।
हाँ हाँ।
भले हम मॉडर्न मेडिसिन प्रैक्टिस करें, आयुर्वेद प्रैक्टिस करें, वो।